Welcome to free learn university. मेरा नाम राहुल हासन है। आज हम लोग बात करने वाले हैं BEVAE के Question Paper के बारे में। Environmental Studies आपका ये सब्जेक्ट का नाम है, पर्यावरण अध्ययन पर क्षमता वर्धक अनिवार्य पाठ्यक्रम। ये आपका एबिलिटी एनहांसमेंट कंपलसरी कोर्स के अंतर्गत आता है। ये आपको कंपलसरी होता है अगर आपने इंग्लिश ऑनर्स लिया होगा या फिर आप अगर कोई भी ऑनर्स करते हैं इग्नू से, तो आपको ये कोर्स कंपलसरी होता है, ये सब्जेक्ट आपका। प्रोग्राम कोड अगर जैसे कि देखा जाए, अगर आपका B A E B A E G H अगर आपका प्रोग्राम कोड है तो आपका जो कोर्स कोड हो गया ये हो गया BEVAE-181। ये आपका 50 मार्क्स का एग्जामिनेशन होता है, ऑब्जेक्टिव एग्जामिनेशन है, 2 घंटे का एग्जामिनेशन होता है। तो देखते हैं क्या क्या क्वेश्चन है। अ, इसमें लिखा है कि आपको ओ एम आर से, अगर यहाँ पर देखेंगे तो ओ एम आर सीट में आपको लिखना है, अ, भरना है जैसे भरते हैं। और दूसरा चीज़ है कि टोटल 50, अ, क्वेश्चन है और एक, अ, पर क्वेश्चन पर एक नंबर आपको मिलेगा सही होने पे, और निगेटिव मार्किंग वाला चीज़ ऐसा नहीं होता यहाँ पे। और इसमें साफ-साफ लिखा गया है कि आपको समय बर्बाद नहीं करना चाहिए पढ़ने के ऊपर क्वेश्चन को बार-बार। आप एक बार शुरू से बनाना शुरू करें, क्योंकि आपके पास समय नहीं बचेगा। 2 घंटा का भी टाइम सफिशिएंट एक तरीके से नहीं होता है, क्योंकि आप खुद से पढ़ाई करते हैं तो कुछ चीज़ें छूट भी जाती है। तो आप एक एक करके आंसर अगर देना शुरू कीजिएगा तो हो जाएगा। मैथमेटिक्स नहीं है कि आपको बाद में सॉल्व करने में समय लगेगा, तो अगर आपको पता है तो आप एक बार में दे सकते हैं जवाब। सो, अब क्वेश्चन देखते हैं। और हाँ, एक चीज़, ये कि, अ, किसी थर्ड पार्टी के द्वारा, अ, एक्सेस किए गए हैं, किसी और के द्वारा प्रोवाइड करवाए गए क्वेश्चन है, तो यहाँ पर जो आंसर्स हैं, जो टिक लगाए वो गलत भी हो सकता है, तो आप अपने हिसाब से देख लीजिए। या एक चीज़ बताना भूल गए, ये जो आपका Question Paper है वो दिसंबर 2020 का एग्जाम जो फरवरी 2021 में कोविड की वजह से हुआ था, अ, कोविड की वजह से डेट एक्सटेंड कर दिया गया था, तो आपका जो एग्जामिनेशन हुआ है फरवरी 2021 में हुआ है, उसका Question Paper है। सो, यहाँ पर, अ, थर्ड पार्टी से आउटसोर्स करने के बाद यहाँ पर जो भी, अ, जैसे कि टिक लगा हुआ आपको दिख रहा है, ये टिक सही भी हो सकता है गलत भी हो सकता है, इसकी जिम्मेवारी हम नहीं लेंगे। हमारा काम है आपको क्वेश्चन बताना, बाकी आंसर आप अपने हिसाब से ढूंढ के लिखिएगा, <coughs> नहीं तो मुझे किताब स्पेशली पढ़ना पड़ेगा ताकि मैं आपको जवाब दे पाऊंगा। तो यहाँ पर आपको ये काम खुद से करना है, और ये जो टिक लगा हुआ है ये गलत भी हो सकता है सही भी हो सकता है, इसकी जिम्मेवारी आपकी होगी। सो, पहला क्वेश्चन है, in which of the following reports books was sustainable development formally defined for the first time. इसमें चार ऑप्शन है। पहले ऑप्शन है साइलेंट स्प्रिंग, दूसरा है द लिमिट्स टू ग्रोथ, और थर्ड है our common future, and fourth है एजेंडा 21। यहाँ पर हम सारे इंग्लिश का, अ, क्वेश्चन पढ़ लेंगे, बाकी हिंदी का आप देख लीजिएगा अपने हिसाब से। क्वेश्चन नंबर 2 है, which of the following is not one of the 17 sustainable development goals adopted by UN? No poverty, zero hunger, no health and wellbeing, tourism and travel. क्या है जो कि, अ, यूएन के द्वारा सस्टेनेबल डेवलपमेंट, अ, जो 17 सस्टेनेबल डेवलपमेंट, अ, अपनाया गया है, एक जो गोल अपनाया गया है, उसमें से क्या नहीं है इन चारों में से, तो आपको जवाब देना है। क्वेश्चन नंबर 3 है, which of the following is an example of human modified environment. पहला है आर्टिफिशियल लेक्स, Orchards, crop fields, dams. अच्छा, अगर आप चाहें तो इस, अ, अगर आप इग्नू के स्टूडेंट हैं, अगर आपको प्रीवियस ईयर का Question Paper चाहिए तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, आपको जो भी रिक्वायरमेंट आपका जो Question Paper होगा वो आपको मिल जाएगा। और काफ़ी सारे ऑडियो बुक भी आपको आने वाले समय में इस चैनल पर मिलेंगे, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, हमारे टेलीग्राम को ज्वाइन कीजिए, आपको बहुत सारे इंस्टेंट नोटिफिकेशन वहाँ पे दिए जाते हैं। और हमारी वेबसाइट पर भी विजिट कर सकते हैं इग्नू से रिलेटेड और ऑल तरह के सारे प्रकार के कॉन्टेंट को एक्सेस करने के लिए। फोर्थ नंबर क्वेश्चन आपके पास, in which of the following do forest not play a significant role? Forest, uh, किस चीज़ में अपना सिग्निफिकेंट एक रोल नहीं निभाता है? पहला है soil formation, water conversation, conservation, regeneration of carbon dioxide. Fourth है आपका मॉडरेशन ऑफ क्लाइमेट। ये अपने हिसाब से आप, uh, पढ़े होंगे तो आपको पता होगा क्या होगा इसका आंसर। फिफ्थ नंबर का क्वेश्चन है, which of the following regions covers more than 50% plant species in the world? Tropic rain forest, tropical deciduous forest, temperature evergreen forest, tem sorry temperate evergreen forest, temperate deciduous forest. Question number 6 है, crown fire mostly takes place in which of the following forest? Dense forest, thorn forest, savanna forest, alpine forest. जब आपको स्क्रीनशॉट लेना लीजिए, इसे हम सही कर देते हैं ताकि आपको स्क्रीनशॉट लेने में परेशानी ना हो। जस्ट अ मिनट, ओके, तो यहाँ पर आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए, आप पढ़ लीजिए। Communities reading, uh, communities residing near waste disposal site receiving less economic benefits than the communities generating the waste represents. इसमें भी चार ऑप्शंस दिए गए हैं, जैसे कि चार ऑप्शन नहीं दिए जाते। Economic inequality, inequity, social inequity, procedural inequity, geographical inequity. Question number 8 है आपका, which of the following, which one of the following communities does not have strong sense of stewardship? Urban community, tribal community, community, traditional agricultural societies, pastoral community. काफ़ी सारे एरर्स वाले वर्ड हो जाएंगे तो मिस प्रोनाउंसिएशन होता है, तो आप उसको इग्नोर कीजिएगा, क्योंकि ये वीडियो नॉन डिसाइडेड है और वीडियो नॉन एडिटेड है, तो कुछ चीज़ें गलती होंगी ही, क्योंकि पहले एक बार जब ये आपको कोई यूट्यूबर बताता है तो वो एक दो बार स्टडी करता है, उसके बारे में जानता है। मैंने कोई भी स्टडी नहीं किया, कोई सेल्फ स्टडी मतलब इस वीडियो को बनाने के लिए बस बनाया जा रहा है, क्योंकि आप लोगों का डिमांड था कि वीडियो अपलोड किया जाए। क्वेश्चन नंबर 9 है, which of the following views consider nature as a mother of mother and she can not be tamed? European view, Indian view, Sinitic view, North American view. मेरे हिसाब से इंडियन ही होगा इसका, बाकी आप अपने हिसाब से देख लीजिएगा, मेरे बात की श्योरिटी पे मत लीजिए, ऑब्जेक्टिव है, गलत भी हो सकता है। क्वेश्चन नंबर 4 है, the water cycle is driven by global carbon cycle, sun, atmosphere, hydrogen. क्या होगा ये आप जान लीजिए।
Chemosynthetic bacteria are phagotrophs, saprotrophs, autotrophs, heterotrophs. Question number 12, life does not exist beyond dash meters above mean sea level, 6000, 7000 meters, 8000 meters और 9000 meters। ये आप देख लीजिए, इसे भी सीधा करना पड़ेगा। आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, बाकी लास्ट में आप स्क्रीनशॉट ले पाएंगे। ऐसे वीडियो आप देख लीजिए। इन द एक काम करते हैं, आप इसे खुद से पढ़ लीजिए, बहुत लंबा वीडियो हो जाएगा, तो हम धीरे-धीरे इसको डबल साइडेड कर देते हैं ताकि आपको आसानी से स्क्रीनशॉट लेने में भी बने। यहाँ से आप हम स्क्रॉल करते जाते हैं, थोड़ा सा जूम कर देते हैं ताकि आपको कोई परेशानी ना हो। सो, अ, माइक हम म्यूट कर देते हैं, ऐसे रहने देते हैं। स्क्रीनशॉट आप लेते जाइए धीरे धीरे, स्लो करके zero point two five five X करके, नहीं तो वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा। और हाँ, अगर आपको, अ, इग्नू से रिलेटेड किसी भी, अ, एग्जाम के क्वेश्चन के पेपर चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, आपको मिल जाएंगे वो। और हमारे वेबसाइट और टेलीग्राम को भी, अ, चेकआउट कर लीजिए, वहाँ पर आपको हो सकते हैं आपके लिए आपसे रिलेटेड इन्फॉर्मेटिव कंटेंट मिल जाए। सो, आप देख लीजिए। अगर आप इंग्लिश ऑनर्स के हैं तो आपके लिए ऑलरेडी पीडीएफ सारे अपलोडेड हैं, अ, आप हमारे यूट्यूब चैनल पे प्लेलिस्ट देख सकते हैं। यहाँ पे हम फास्ट फॉरवर्ड कर देते हैं, आप इसको अपने हिसाब से zero point two five X करके स्पीड करके स्क्रीनशॉट ले लीजिए। सो थैंक्स फॉर वॉचिंग। उम्मीद है आपने सारे, अ, क्वेश्चंस को देख लिया होगा, आपको समझ में भी आ गया होगा। और वीडियो बहुत लंबा हो जाता तो इसी वजह से मुझे कट करना ही सही लगा। बाकी व्यूज़ वॉच टाइम मेरा ही बढ़ता, उससे मेरा ही फ़ायदा था। लेकिन आप अपने हिसाब से इसको देख लीजिए। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम पे ज्वाइन कर सकते हैं, आपको पीडीएफ वहाँ पे मिल जाएगा। एंड, uh, कई सारे और भी अपडेट्स आने वाले हैं इग्नू से रिलेटेड, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए। Thanks for watching. Video dislike like जो करना है आप किसी, आपको जैसा लगे, वैसे वीडियो डिसलाइक करने वाला ही बनाए, लेकिन हम उम्मीद करते हैं कि आपको हमारा एफर्ट पसंद आया होगा। Thanks for watching.